हेलो फ्रेंड्स, कैसा सब लोग? तो फ्रेंड्स आप लोग सोच रहे होंगे आज इस टाइम पर वीडियो क्यों बना दी। तो बेसिकली वीडियो बनाने का एक रीजन है और वो रीजन है आप लोगों को एक गुड न्यूज देनी है। गुड न्यूज है आपकी वैकेंसी से संबंधित। आपको केंद्रीय विद्यालय की वैकेंसी देखने को मिलने वाली है। कब देखने को मिलने वाली है ये भी आज मैं आपको बता सकता हूं, जिसका आप लोगों को काफी समय से इंतजार था। लगभग चार साल होने वाले हैं, अब चार साल कंप्लीट हो गए आपके, और ये वैकेंसी अब आपको देखने को मिलने वाली है। कब देखने को मिलने वाली है इसका जवाब आप लोग आज की वीडियो के अंदर सुन लीजिए। देखिए केंद्रीय विद्यालय की वैकेंसी का शुरू से मैं आपको एक आइडिया लेकर चल रहा हूं पिछले कुछ दिनों से, क्योंकि ये वैकेंसी इतनी लेट लतीफ हो गई है, वरना अभी तक तो ये कब की आ जानी थी। वरना मैं शुरू से कई महीनों से जो आइडिया लेकर चल रहा था वो ये था कि या तो दिसंबर में आ जाएगी, या जो आपका एलडी का जो आपका एग्जाम है, डिपार्टमेंटल एग्जाम है, या फिर उसके बाद आपको देखने को मिलेगी। बट क्या हुआ, आज जब मैंने अपने कुछ अपने दोस्त यारों से जब बात करी तो उनसे जब मेरी सुबह ऐसी कुछ और टॉपिक के ऊपर डिस्कशन कर रहा था तो उन्होंने कहा यार वैकेंसी जो है इस हफ्ते के अंदर आ जाएगी, यानी जो केवीएस की वैकेंसी है, जो केंद्रीय विद्यालय की जो वैकेंसी है वो इस हफ्ते में आ जाएगी। मैंने कहा क्यों मजाक कर रहा है भाई, इतनी जल्दी कैसे आ जाएगी, मतलब काम वगैरह सब कंप्लीट हो गया? कह रहा हाँ भाई काम कंप्लीट हो गया। तो मैंने कहा ठीक है। मैंने कहा क्या पता अपना कुछ तुक्का लगा रहा है, कुछ ऐसी बात कह रहा है, लेकिन मुझे उसकी बात पर यकीन था। उसके बाद फिर मैंने इस बात को कंफर्म करा। जब आप लोग केंद्रीय विद्यालय के अंदर जब अपना सिलेक्शन ले जाओगे, जॉब ले जाओगे, तो वहां पर आपको संगठन आपको देखने को मिलेंगे। तो संगठन के अंदर आपके खूब पदाधिकारी वगैरह भी होते हैं, तो वहां पर भी मेरी कुछ जान पहचान है। तो वहां पर इस बात को मैंने फिर वेरीफाई करा। तो वेरीफाई करने के बाद मुझे एक बात और पता चली, उन्होंने भी सेम बात कही, कह रहे दो चार दिन के अंदर आपको वैकेंसी देखने को मिल जाएगी। किसकी? केंद्रीय विद्यालय की वैकेंसी दो चार दिन के अंदर आपको देखने को मिल जाएगी। भाई मेरा तो दिमाग घूम गया कि जो वैकेंसी मतलब इतना लेट लतीफ हो गई, जिसके ऊपर बच्चे इतने परेशान हो गए, और उसकी सूचना एकदम ही देखने को मिल रही है, तो फिर तो मतलब कंफर्म होना तय था। क्योंकि जब उन्होंने कह दिया, क्योंकि मैं भी जो न्यूज लेता हूं यार, मेरे पास तो कोई खबर नहीं होती, क्योंकि मैं तो अभी इसको छोड़ चुका हूं, ठीक है। तो केंद्रीय विद्यालय के अंदर मेरा भी सिलेक्शन हुआ था, बट मैंने इसको छोड़ दिया था, ठीक है, रिजाइन दे दिया था मैंने इससे। तो जब ये बात वहां से कंफर्म हो गई तो समझ लो न्यूज जो है कंफर्म है। उसके बाद फिर मैंने एक और अपने दोस्त से कंफर्म करा, उसने तो कहा भाई फ्राइडे तक आ जाएगी। खैर देखो एग्जैक्ट डेट, डेट तो किसी को नहीं पता होता है कि थोड़ा फ्राइडे हो जाए, थोड़ा आगे पीछे भी हो जाए, लेकिन सभी से बात मालूम करने के बाद यह चीज निकली कि जो केंद्रीय विद्यालय की वैकेंसी है वो इसी वीक यानी कि इसी हफ्ते में आपकी देखने को आपको मिल जाएगी। तो ये एक शॉकिंग न्यूज देखने को मिली आज जो सुबह सुबह देखने को मिली, जिसकी वजह से मुझे आपके लिए वीडियो बनानी पड़ी, ठीक है। क्योंकि आप सभी को पता है मैं जो भी न्यूज देता हूं वो ऑथेंटिक होती है, वरना झूठी और खबर इस तरीके की न्यूज भ्रामक खबर मैं कभी नहीं देता। तो देखिए जो वैकेंसी है, जो ये लेट लतीफ हो रहा था इसके ऊपर, जो फाइल वगैरह जो आपकी मिनिस्ट्री में अटकी हुई थी, कभी कुछ हो रहा था कभी कुछ हो रहा था, तो ये जो लेट लतीफी का जो काम हो रहा था, जो डिले हो रखा था, वो सब आपका आपका कंप्लीट हो चुका है। तो फाइनली वैकेंसी अब आपके सामने खड़ी है, अब आपको देखने को मिलने वाली है।
या तो आपको इसी हफ़्ते में ये बात इन्होंने कंफर्म कर दी है, जब इन लोगों से बात हुई तो ये तो कंफर्म हो गई, ठीक है। तो जो मैं बताता था या तो दिसंबर में आएगी या जो एलडी के एग्ज़ाम के बाद देखने को मिलेगी, वो भी यही लोग मुझे बताते थे, क्योंकि ये लोग डिपार्टमेंटल के अंदर है, डिपार्टमेंट के अंदर है और कुछ पदाधिकारी भी है वहाँ के अंदर, तो यही लोग मुझे जानकारी देते थे, ठीक है। तो यही सोर्स हमारे लोग, हम लोगों के होते हैं, तभी हम लोग आप लोगों के साथ शेयर करते हैं। अब जब इन लोगों ने वाली न्यूज़ बताई है तो भाई कंफर्म तो ये बनती है। ऐसा हो सकता है इसने वैसे तो इस हफ़्ते के अंदर ही मतलब जहाँ तक पूरी संभावना है, बाई चांस थोड़ा बहुत लेट लतीफ हुआ तो थोड़ा बहुत आगे जा सकती है, मतलब दिसंबर तक जा सकती है, वरना वैकेंसी अब तो ये आपको कंफर्म हो गई है, अब आपके सामने खड़ी है कभी भी, ठीक है। अब ये वाली बात नहीं है कि फ्राइडे को आएगी, दो तीन दिन के बाद आएगी, अब केवीएस की वैकेंसी कभी भी और किसी भी दिन आपको देखने को मिल जाएगी, तो वो वाला टाइम अब आपका आ गया है। अब यार ये नहीं कह सकते दिसंबर में आएगी या एलडी के एग्ज़ाम के बाद आ जाएगी, ये बात को अब मैं नहीं कह सकता, क्योंकि मैं भी जो जानकारी लेता हूं डिपार्टमेंट के अंदर, चाहे कोई भी डिपार्टमेंट हो, चाहे आपका सीबीएसई का हो, चाहे आपका केवीएस का हो, तो मैं भी अपने जान पहचान वाले लोगों से जानकारी लेता हूं, ठीक है। तो ये बात कंफर्म हो गई। अब ये जो वैकेंसी आएगी अब आपकी कभी भी आपको देखने को मिल सकती है, इसके ऊपर अब कोई भी संशय, कोई भी काम नहीं बचा है। दूसरी बात, एक और गुड न्यूज है, एक गुड न्यूज तो ये होगी, दूसरी गुड न्यूज ये है जो आपको वैकेंसी इस बार देखने को मिलेगी, जो पोस्ट आपको देखने को मिलेगी, पोस्ट भी इस बार अच्छी खासी आपको देखने को मिलेगी, क्योंकि ये बात भी कंफर्म हुई है कि पोस्ट भी इस बार बंपर मात्रा में आपको देखने को मिलेगी। तो यार ये गुड न्यूज भी आप लोगों के लिए कि अच्छी खासी भर्ती जो पिछले साल के कंपैरिजन में जो केवीएस निकालता है, इस साल में जो भर्ती देखने को मिलेगी, पोस्ट देखने को मिलेगी, वो भी इस बार आपको अच्छी देखने को मिलने वाली है, ठीक है। बाकी एक बार जैसे आप लोग पूछ रहे हो जो बच्चों का सीटेट पास हो गया है पहले से, तो वो तो इसके लिए एलिजिबल है, वो तो इसके लिए भरेंगे ही भरेंगे। जो बच्चे इस बार सीटेट का एग्जाम दे रहे हैं, ठीक है, तो वो उनकी भी पूरी संभावना है, वो भी भरेंगे, क्योंकि 2018 के अंदर जो वैकेंसी आएगी आई थी तो उनके लिए कॉलम दे दिया था, तो सीटेट का रजिस्ट्रेशन नंबर डालकर वो उस कॉलम के अंदर फिल करके वो भी पात्र बन गए थे केवीएस के अंदर। लेकिन एक बार नोटिफिकेशन आने दीजिए, उसके बाद सब क्लियरिटी हो जाएगी, जैसे कुछ चेंजेस हुआ है सिलेबस के अंदर या नहीं हुआ है, क्योंकि सिलेबस के अंदर भी ये डाउट बना हुआ है कि सिलेबस चेंज होगा या नहीं होगा। मेरे ख्याल से पेपर वन नहीं होगा, जिस बात को मैं शुरू से ही कहता रहा हूं, क्योंकि जो रिक्रूटमेंट रूल्स अपडेट हुए थे पेपर वन की मुझे नहीं लग रहा, लेकिन पेपर टू के अंदर मुझे कुछ ना कुछ संभावना जरूर लग रही है, वहां जरूर अपडेट हुए होंगे, ठीक है, क्योंकि रिक्रूटमेंट रूल्स के ऊपर काफी लंबा टाइम में आपका चला है। बाकी कुछ अभी कहना अपनी तरफ से तुक्के मानना सही नहीं है, थोड़ा सा इतना वेट करा, थोड़ा सा और वेट कर लो, और नोटिफिकेशन आने के बाद सारी चीजें आपकी आपकी क्लियर हो जाएगी, ठीक है। तो अब वो टाइम है, अब वैकेंसी कभी भी आपकी आ जाएगी, क्योंकि जब आपके संगठन के लोगों ने चीजें क्लियर कर दिया है, ठीक है, जब आपकी जॉब लग जाती है, सिलेक्शन लग जाती है, तब आप लोगों को मतलब ये चीज पता चलेगी। तो अब आप लोग अपनी कमर कस लो। अब आपको क्या काम करना है, देखिए मैं आपको बताता हूं अब आपको क्या काम करना है। सबसे पहले तो आपको क्या काम करना है, आप लोग मेरे यूट्यूब चैनल पर जाओगे तो एक हफ्ते के बाद मैं एक स्ट्रेटेजी वाली वीडियो बनाकर डालूंगा। हालांकि मैंने डाली हुई थी केवीएस 2022 के नाम से। देखिए आज से लगभग मैंने 9 महीने पहले वाली वीडियो बनाकर डाली थी, क्योंकि मुझे एग्जैक्ट पता था केवीएस की वैकेंसी 2022 में आनी है, ठीक है, इतना आइडिया था, लेकिन इसको लेट लतीफ इसको करा गया था। तो मैंने इसका सिलेबस वगैरह, फॉर्म वगैरह सब चीज इसके अंदर बताई हुई थी। I think इस पर 6 लाख के आसपास व्यू होने वाले। इस वीडियो को आप लोग तब तक देख सकते हो, मैंने इसके अंदर पूरी स्ट्रेटेजी बताई हुई है, लेकिन एक हफ्ते बाद फिर नई तरीके से बताऊंगा। बाकी जो आपके सब्जेक्ट होते हैं, जैसा आपका पेडागोजी हुआ, इसका पेपर सोल्व किया हुआ है, पिछले साल का पेपर सोल्व किया हुआ है, किस तरीके से आता है किस तरीके से नहीं आता। इसी तरीके से हिंदी को सोल्व किया हुआ है, कंप्यूटर जो आपके एग्जाम में आता है वो कैसा आता है, ईवीएस आपको सोल्व किया हुआ है, ठीक है, ये तो सीटेट का आ गया। कुछ बच्चे पूछते हैं कि सर जो इंटरव्यू होता है, इंटरव्यू का बता दो। यार इंटरव्यू की तैयारी अभी मत करो, इंटरव्यू आपका सेकेंडरी पार्ट होता है, जो पहला पार्ट होता है वो आपको अपने रिटर्न एग्जाम की तैयारी करनी होती है। अगर मान लीजिए रिटर्न एग्जाम ही क्वालिफाई नहीं हुआ तो इंटरव्यू आपका धरा का धरा रह जाएगा। इंटरव्यू की तैयारी करना बाद में, अपने नॉलेज के लिए आप लोग देख सकते हो, मैंने अपने चैनल पर खुद इंटरव्यू डाले हुए, एक दो तो अपने भी डाले हुए, ठीक है। तो इंटरव्यू आपका पार्ट है बाद का, पहले जो आपका रिटर्न एग्जाम है, रिटर्न एग्जाम की आपको तैयारी कैसे करनी है, क्या पढ़ना है, कहां से पढ़ना है, उसकी सारी स्ट्रेटेजी मैं आपको बताऊंगा, ठीक है। तो वो सारी जिम्मेदारी मेरी है, तो वो चीज आपकी बाद की बात है, इंटरव्यू की वो चीज बाद में करना। पहले जो आपका पहला पार्ट है, जो आपको कट ऑफ आपको पास करनी है, वो चीज आपको पास करनी है, उसके बाद इंटरव्यू का जो आपका पार्ट रहेगा, ठीक है। तो ये सब जो आपकी स्ट्रेटेजी वाली वीडियो है वो सब मैं आपको सारी चीजें आपके साथ शेयर कर दूंगा एक एक करके, ठीक। तो ये केवीएस से संबंधित जो जानकारी थी वो मैंने आपके साथ शेयर कर दी। तो फ्रेंड्स यही मुझे गुड न्यूज देनी थी। आप लोग देख भी सकते हो अभी मेरा चेहरा, अभी आज मैं नहाया भी नहीं हूं, लेकिन सुबह जस्ट ऐसी फोन पर बात हो रखी थी, तो मैंने सोचा यार चलो बच्चों को एक गुड न्यूज दी जाए, क्योंकि ये अब लोग पैसिव बने रहे हुए हैं, अब इनको थोड़ा एक्टिव किया जाए न्यूज देकर। तो I hope अब लोग आप लोग एक्टिव हो जाओगे। अब आप लोगों को जो पढ़ाई करनी है, अब 2-4 घंटे की पढ़ाई का टाइम नहीं है, अब जो आपको पढ़ाई करनी है वो पढ़ाई का टाइम आ गया आपका, लगभग 8 से 10 घंटे की डेली आपको पढ़ाई करनी है, ठीक है। लगभग 8 से 10 घंटे की आज से और अभी से आप लोग पढ़ने में लग जाना। कंपटीशन इतना ज्यादा है आप लोग यकीन नहीं करोगे, और देखना इस बार कितना कंपटीशन आपको देखने को मिलेगा। तो वही बच्चा इस बार सिलेक्शन ले जाएगा, देखना, जो कंटिन्यूअसली इतना घंटे पढ़ रहा है और अपना गैप को नहीं तोड़ेगा। बाकी वैकेंसी की मैंने आपको बता दी, जो वहां से डिपार्टमेंट से जो खबर मिली है वो मैंने आप लोगों के साथ शेयर कर दी, ठीक है। तो ये हफ्ता बड़ा आपका क्रूशियल जो आपका मंथ होने वाला है। बाकी थोड़ा बहुत लेट लतीफ हो जाए, सरकारी काम होते हैं, थोड़ा बहुत लेट लतीफ हो जाए, उसका कुछ कह नहीं सकते। तो ये जानकारी आप लोगों के साथ शेयर कर दी। बाकी मैं आप लोगों के साथ खड़ा ही हुआ हूं, आप लोग बेफिक्र रहना। बल्कि आप लोग जो है जो सीटेट की तैयारी कर रहे हैं, अभी मैं सीटेट वालों के साथ थोड़ा बिजी हूं, इनका एक बार एग्जाम, एक बार एग्जाम क्लियर करवा दूं, उसके बाद फिर मैं केवीएस में आपको लग जाऊंगा, ठीक है। बाकी एक हफ्ते बाद मैं इसकी स्ट्रेटेजी के ऊपर एक बार और वीडियो बनाता हूं, कैसे पढ़ना है, कहां से पढ़ना है, क्योंकि केवीएस के एग्जाम को देखे पास अगर करना है ना तो एक स्ट्रेटेजी होनी चाहिए।
क्योंकि बच्चा कंफ्यूज इतना रहता है कि पढ़े क्या, दुनिया भर की लूसेंट की किताब लेकर आ जाएगा, जीके पढ़ने लग जाएगा जो कि एग्जाम में आती नहीं है। तो केवीएस के लिए एग्जैक्ट अप्रोच चाहिए पढ़ने के लिए, एग्जैक्ट कंटेंट चाहिए होता है पढ़ने के लिए, तब ये एग्जाम पास होता है, ठीक है। तो उसको बताने वाला कोई ना कोई चाहिए, वो मैं आपके लिए हुई। तो आप लोग टेंशन फ्री रहिए, घबराना मत, ठीक है। वैकेंसी का बम अब आपके ऊपर जल्दी फूटने वाला है, तो यही मुझे आपको न्यूज देनी थी और दो गुड न्यूज देनी थी कि वैकेंसी अब आपकी कभी भी आने वाली है, और दूसरी बात जो आपकी पोस्ट रहेगी वो भी आपकी अच्छी खासी आपको देखने को मिलने वाली है। तो फ्रेंड्स I hope जो मैंने आपको जानकारी दी इसको आप पॉजिटिव वे में लेना और अपनी तैयारी मेरे कहने से आज से और अभी से, ठीक है, ध्यान से सुनना, आज से और अभी से आठ से दस घंटे की तैयारी में आप लोग लग जाना, ठीक है। तो ये मैंने आपके साथ चीजें शेयर कर दी, कोई और न्यूज आएगी आपके साथ शेयर कर दूंगा। थोड़ा सीटेट को निपटा दूं इस बार, उसके बाद फिर केवीएस में कंटिन्यूअसली आपके साथ फिर मैं इन्वॉल्व हो जाऊंगा, लग जाऊंगा। चलिए फ्रेंड्स आज की वीडियो में आपको यही बताना था, गुड न्यूज देनी थी। Thank you.